हे दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, मैं आप लोगों को junior assistant की तैयारी लगातार Unacademy पर करा रहा हूं। सो, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण उत्तर प्रदेश विशेष के टॉप थर्टी प्रश्न लेकर के आया हूं और ये वो प्रश्न हैं जो कि हर एक परीक्षा में अक्सर कर देखे जाते हैं, इनसे बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं। तो चलिएगा, कौन से ये टॉप थर्टी प्रश्न होने वाले हैं, इनको हम लोग देखते हैं। ये मेरा रेफरल कोड है, इसका यूज़ करके आप टेन परसेंट तक डिस्काउंट जो है ले सकते हैं। तो चलिए फाइनली स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और ये सबसे ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि देवबंद आंदोलन यूपी में किस वर्ष में आरंभ हुआ था? देखिए, देवबंद आंदोलन जो यूपी में आरंभ हुआ था ये हुआ था अठारह सौ छियासठ में, ठीक है। यहाँ से एक प्रश्न तो ऐसे आता है, एक और प्रश्न पूछा जाता है यहीं से कि देवबंद आंदोलन के जो संस्थापक थे या फिर शुरुआत किसने की थी, शुरुआत किसने की थी? तो इसकी जो शुरुआत की थी उनका नाम था मौलाना हुसैन अहमद। तो इस नाम को मत भूलिएगा आप, मौलाना हुसैन अहमद ने देवबंद आंदोलन की शुरुआत की थी अठारह सौ छियासठ में। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न अगला है, बेगम सुमेरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था, कहाँ पे करवाया था? यह करवाया था सरधना में। और एक प्रश्न पूछा जाता है कि सरधना कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर? ये आपका मेरठ में है। जिनको नहीं पता वो इस बात को याद रखिएगा कि सरधना मेरठ में है। अगला प्रश्न है आपका कि इनमें से किसका जन्म आगरा में हुआ था? सो भाई यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा आपका मिर्जा गालिब। मिर्जा गालिब जी का जन्म जो है वो आगरा में हुआ था, तो इस बात को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण, स्टार बना लीजिएगा इस पे। क्वेश्चन है कि मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? देखिए, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय जो है ये आपका लखनऊ में स्थित है। और इसकी स्थापना जो हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 1957 में हुई थी। तो ये बात याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया ये, आप देख भी सकते हो, ये UPPCS के मेंस के 2010 की परीक्षा में भी पूछा गया था। अगला प्रश्न, भारत कला भवन कहाँ पर अवस्थित है? भारत कला भवन जो अवस्थित है ये कहाँ पर है? यह है आपका वाराणसी में, ठीक है, वाराणसी में भारत कला भवन अवस्थित है। और इसकी स्थापना कब हुई थी ये भी पूछा जाता है। इसकी स्थापना वर्ष के बारे में बात करें तो 1920 में इसकी स्थापना हुई थी। किन के द्वारा? ये की थी राय कृष्ण दास के द्वारा, ठीक है, राय कृष्ण दास के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी 1920 में वाराणसी में।
अगला प्रश्न आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। तो देखो यहाँ पे अगर बात करें तो विंध्याचल मिर्जापुर ये आपका सही है, देवा शरीफ बाराबंकी ये भी सही है, हस्तिनापुर मेरठ ये भी सही है। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं श्रृंगवेरपुर ये फैजाबाद ये सही नहीं है। तो श्रृंगवेरपुर है कहाँ पे? ये आपका प्रयागराज में है, ठीक है, ये आपका प्रयागराज में है, तो इस बात को याद रखें। अगला प्रश्न, महर्षि वाल्मीकि आश्रम कहाँ स्थापित है? सो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा आपका बिठूर। देखो इसको ट्रिक के माध्यम से याद कैसे रखेंगे, जो लोग मेरी Unacademy क्लास में आते हैं सो मैं मैक्सिमम चीज़ों को ट्रिक से कराना पसंद करता हूँ। देखो बिल्कुल याद हो जाएगा और भूलोगे भी नहीं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, महर्षि वाल्मीकि। अब देखो ऋषि जो मुनि होते हैं, ऋषि मुनि, वो क्या करते हैं, सबसे ज़्यादा वो करते हैं तपस्या। और वो तपस्या कैसे करते हैं, ज़्यादातर ऋषि मुनि क्या करते हैं, बैठ करके तपस्या करते हैं। तो अगर मैं पूछूं कि महर्षि वाल्मीकि कैसे तपस्या कर रहे थे, तो आप कहोगे सर बैठे हुए थे, ठीक है, तो बिठुर बैठ बैठ करके तपस्या कर रहे थे। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो। अगला प्रश्न, विख्यात भारत माता मंदिर कहाँ पर स्थित है? सो भारत माता मंदिर जो स्थित है यह है आपका वाराणसी में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भाई, 2015 के UPPCS के मेंस में ही पूछा गया था। यहाँ से एक प्रश्न और आता है कि इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी बाबू शिव प्रसाद गुप्त। किसने की थी? बाबू शिव प्रसाद गुप्त ने इसकी स्थापना की थी। तो ये बात भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा अगला प्रश्न, सारनाथ कहाँ पर है? सो सारनाथ आप सब लोगों को पता है गौतम बुद्ध से रिलेटेड है। सो ये कहाँ पर? ये उत्तर प्रदेश में है। अब पूछा जाए उत्तर प्रदेश में कहाँ पे है ये? ये वाराणसी के पास में, ठीक है, बनारस के पास में है आपका। सो ये चीज़ भी आप याद रखिएगा, ये कहाँ पे है, तो ये वाराणसी के पास में है। अगला प्रश्न, आगरा का दयाल बाग किससे संबंधित है? देखिए आगरा का जो दयाल बाग है ये आपका राधा स्वामी ट्रस्ट से संबंधित है। इनका पूरा का पूरा ट्रस्ट चलता है, ठीक है, तो ये राधा स्वामी से संबंधित है। अगला, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जनपद में कालिंजर का किला अवस्थित है, आपको बताना है। तो भाई ये कहाँ पर है? यह है आपका बांदा में, कालिंजर का किला है बांदा में, ठीक है, तो इस बात को याद रखिए। और ये एक ऐतिहासिक किला है, ये बांदा में है आपका। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, स्टार बना लो ऐसे प्रश्नों पे, ये याद होने चाहिए आपको। उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल की अगर हम बात करें तो ये थे सरोजिनी नायडू जी। इनसे ये तो सबको पता होता, पर यहाँ से क्वेश्चन आजकल ये भी पूछा जा सकता है कि इनकी जो टाइम पीरियड था वो कब से कब था। तो इनका टाइम पीरियड 15 अगस्त 1947 से लेकर के 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक था। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास से लेकर के 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक, ठीक है। अगले प्रश्न पे आते हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे, कौन नहीं रहे? देखो गोविंद बल्लभ पंत ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं, हेमवती नंदन नंदन बहुगुणा ये भी रहे, एन डी तिवारी ये भी, पर कृष्ण चंद्र पंत ये नहीं रहे थे। अगला प्रश्न एक और है कि भाई उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन नहीं रहे? देखो यहाँ पर तमाम नाम है, जैसे गोविंद बल्लभ पंत रहे, टी एन सिंह ये भी रहे, राम नरेश यादव ये भी रहे, पर नित्यानंद स्वामी नहीं रहे। तो भाई नित्यानंद स्वामी थे कौन? ये फर्स्ट सीएम ऑफ यूके, उत्तराखंड के ये पहले चीफ मिनिस्टर थे। इनकी जो अवधि थी वो 9 नवंबर 2009 से लेकर के 29 अक्टूबर 2001 तक थी, ठीक है। अगले प्रश्न पे आते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है आपका कि भाई अब तक उत्तर प्रदेश में कुल कितनी महिला मुख्यमंत्री रह चुकी हैं? केवल दो ही रह चुकी हैं। पहले का नाम है सुचेता कृपलानी और दूसरी चार बार की मुख्यमंत्री मायावती जी, ठीक है। तो ये आंसर होगा यहाँ पे। अगला, उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन रही? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री की अगर हम बात करें तो सबको पता होगा सुचेता कृपलानी रही। अब देखो ऐसे क्वेश्चन भी UPPCS और आर ओ आर ओ जैसी परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण, ये भी UPPCS के मेंस का प्रश्न है। एक भी प्रश्न ऐसा नहीं है जो कि किसी न किसी परीक्षा में ना पूछा गया, सारे के सारे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखो यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष जो थे वो थे आपके पुरुषोत्तम दास टंडन, ठीक है, पुरुषोत्तम दास टंडन थे। तो ये बात आप याद रखिएगा, ठीक। अगला, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी UPPCS के मेंस के 2014 में पूछा गया था कि भाई उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में क्या नहीं है। ये राजकीय चिन्ह आप यहाँ पे देख सकते हो, ये वाला राजकीय चिन्ह, ठीक है। सो इस राजकीय चिन्ह में क्या नहीं दिख रहा है आपको? देखो यहाँ पर मछलियां हैं, धनुष है, तीर है, बट यहाँ पे मोर नहीं है। तो आपको क्या याद रखना है, यहाँ पे मोर नहीं है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प कौन सा है? तो टेशु जो है वो उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प होगा। नेक्स्ट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण। उत्तर प्रदेश के चार छोटे प्रदेशों में बांटने का प्रस्ताव उत्तर प्रदेश विधानसभा में कब पारित हुआ था? तो ये पारित हुआ था आपका 21/11/2011 को, जब मायावती की सरकार थी तब उन्होंने इस प्रस्ताव को पारित करवाया था। अगला प्रश्न है आपका कि गौतम बुद्ध नगर का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? ठीक है, गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? सो ये है आपका नोएडा में। बहुत सारे लोग इसको ग्रेटर नोएडा कर देते हैं, पर ग्रेटर नोएडा सही नहीं है, ये आपका नोएडा होगा, ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा शहर निर्यातक निर्यात विकास केंद्र नहीं है? सो निर्यात विकास केंद्र जो है वो नहीं है, वो कौन सा होगा? सो यहाँ पर आपका इलाहाबाद हो जाएगा, ठीक है। Option number B Allahabad is right answer. ये आपका निर्यात विकास केंद्र नहीं है। तो ये थे हमारे टॉप थर्टी क्वेश्चंस उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित, जो कि सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। और आप लोग अगर एग्जाम देते रहे होंगे तो आपको भी पता होगा कि ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं। और इसके अलावा हमारे और भी पार्ट्स आने वाले हैं, तीन चार दिन बचे हुए हैं, और एक हमारी वीडियो और आने वाली जिसमें हम क्या करेंगे, टॉप फिफ्टी उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को भी कवर करेंगे। अगर आप इतने टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस को पढ़ लेते हो तो मैक्सिमम उम्मीद है मुझे कि अगर उत्तर प्रदेश से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यहीं से फंस जाना चाहिए, ठीक है। सो तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching. Also subscribe, subscribe our YouTube channel.